माननिय प्रधान मन्त्री जी भारत के राजथानी एतिहासिक नगरी दिल्ली के विवेकानन स्कूल की कक्षा बारवे की छात्रा खुशी जैन आपसे प्रश्न पूछना चाहती हैं खुशी क्रिप्या अपना प्रश्न पूछिए यह अच्छी बात है खुशी से सुरू हो रहा है और हम भी चाहते हैं कि परिशा पूरी होने तक खुशी ही खुशी रहे माननिय प्रदानमंद्री महोदे नमस्कार मेरा नाम खुशी जैन है मैं कक्षा बारवी विवेकानन स्कूल आनन्द विहार दिल्ली की छात्रा हूँ मानिवर मेरा प्रश्ण है जब हम घबराहट के स्थिती में होते हैं तो परिक्षा के समय हम तैयारी कैसे करें धन्यवाद धन्यवाद खुशी मानिवर साहितिक परंपरा के परिपेक्ष में अत्यंत सम्रिद्ध प्रदेश 36 गड़ के बिलासपुर के कक्षा बारवी के चात्र एश्रीधर शर्मा कुछ इसी तरह की समस्या से जूज रहे हैं वह उत्सुक है प्रदान मंत्री जी के समक्ष अपनी बात रखने को श्रीधर क्रिप्या अपना प्रश्न पूछिए नमस्कार मारणीय प्रदान मंत्री महदे मैं एश्रीधर शर्मा दक्षिनपूर्व मध्यरेल में उचितर माध्य में क्विद्याले नमबर वन बिलासपूर छतीजगर के कक्षा बार्वी आर्ट्स का छात्र हूँ महदे मेरे प्रश्न कुछ इस प्रकार है मैं परिक्षा संबंधी तनाव से कैसे निप्टूं अगर मेरे अंक अच्छे नहीं आए तो क्या होगा अगर मुझे अपेक्षित अंक प्राप्त नहीं हुए तो क्या होगा और अंततहा अगर मेरे ग्रेड अच्छे नहीं आए तो मैं अपने परिवार की निराशा से कैसे निप्टूं धन्यवाद श्रीधर From the land where the Sabarmati Sant Mahatma Gandhiji started his Satyagraha movement I invite Kenny Patel, a class 10 student of Varodra who earnestly seeks your guidance on similar challenges faced by her Kenny, please ask your question Greetings Prime Minister Sir, my name is Kenny Patel, I am from Treehouse High School, Varodra Gujarat from class 10 My question is, how to overcome the stress of completing the whole syllabus with a proper revision to enhance our marks and results and how to take proper sleep and rest during the examination time Thank you Sir Thank you Kenny Maneniyya Pridhan Mantri Ji, Khushi, Shrithar Sharma, Tathakeni Patel, Parikshake Tanavs se Vyathit hain उन्हे की तरह, देश भर से अनेक विद्व्यार्थियों ने एक्जाम स्ट्रेस से संबंधित प्रश्न पूछे हैं परिक्षा के तनाव से लगभख सभी विद्व्यार्थी प्रभावित होते हैं और आपके मार्दर्शन के अभिलाशी हैं माने ने प्रिधान मंत्री जी एक सास आप लोगों ने इतना सेवाल पूछ लिये हैं कि ऐसा लग रहा है कि मुझे ही पैनिक से गुजरना पड़ेगा तेखिये आपके मन में भाय क्यों होता है यह प्रशन मेरे मन में है क्या आप पहली बार एक्जाम देने जा रहे हैं क्या आप में से कोई नहीं है जो पहली बार एक्जाम देने जा रहा है मतलब कि आपने बहुत सारी एक्जाम दे चुके हैं और अब तो आप प्रकार से एक्जाम के इस दौर से आखरी छोर की दर पहुँच चुके है इतना बड़ा समंदर पार करने के बाद किनारे पर डूबने का धर ये तो दिमाज में फैटता रही है तो पहली बात है कि आप मन में एक बार तै कर लिजिए कि परिख्या जीवन का एक सहज हिस्सा है हमारी विकास यात्रा का छोटे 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 पड़ाव है और उस पड़ाव से हमें गुजर ना है हम गुजर चुके हैं जब इतनी बात हम एक्जाम दे चुके हैं एक्जाम देते देते एक प्रकार से हम एक्जाम प्रूफ हो गए है और जब ये विश्वास प्यादा हो जाता है तो ये नहीं आने वाली किसी भी एक्जाम के लिए ये अनुभव अपने आप में आपकी ताकत बन जाते हैं इसे आपके इन अनुभव को जिस प्रक्रिया से आप गुजरे हैं उसको आप कतई छोटा मत मानिए दूसरा ये आपके मन में जो पैनिक होता है क्या ये तो नहीं है कि प्रिपेडनेस में कमी है कहने को दो हम कुछ कहते होंगे लेकिन मन में रहता है मेरा आपको सुझाव है अब एक्जाम के बीच में समझ तो जादा है ये नहीं इस बोज को जीना है कि जो किया है उसमें विश्वाज भरकर के आगे बढ़ना है हो सकता है एक दो चीजे छूट गई होगी एक आज चीज में थोड़ी जितनी महनत चाहिए नहीं होगी उसमें क्या है लेकिन जो हुआ है उसमें मेरा आत्मविश्वास भरपूर है तो वो बाकी चीजों में भी वो उवरकम कर जाता है और इसलिए मेरा आप से आग रहे है कि आप इस प्रेशर में मत रहिए पैनिक क्रेट हो ऐसा बातावरा उनको पनपने ही मत दिए जितनी सहज दिन्चरिया आपकी रहती है उतनी ही सहज दिन्चरियात में आप अपने आने वाले परिशा के समय को भी बिताईए एक्स्ट्रा कम अधिक जोड़ना तोड़ना वो आपके पूरे स्वभाव से डिस्टमस पैड़ा करेगा वो यह करता है तो चलो मैं भी यह करूँ मेरा इदोत ऐसा करता है इसलों उसको अच्छे मार साते हैं मैं भी वो करूँ आप वो कुछ मत कीजिए जो आपने सुना है आप वही कीजिए जो इतने समय से आप करते आये हैं और उसमें आप विस्वाव भगे मुझे पका भरोसा है आप पर कि आप बहुत सरलता से उमंग से उत्सा से एक फेस्टिबल मूर में एक्जाम दे पाएंगे और सफर होके रहेंगे